पीता जी अभी 97 सोल है अभी है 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 जी उसको बहुत सौकर वह बहुत जानकार है खुड़े का आपको कैसे लगा कि मैं भी गोला पालू वो मेरे दादा जी बात करते है कि हम दादा जी ने बोला कि चलो बेटा तुम भी ले मैं तुझे समझाता हूं सब यह क्या है कैसे होता अच्छा रहता है वो सब समझाया फिर हम गोड़ा एक ऐसा प्राणी है जो बहुत वफादार होता है हमारे इदर जब बाड़ आई थी तब गोड़ा हमारे कॉंटेक्स से थोड़ा खो गया था कि बहुत बाड़ आई थी तो हमने वह रेलवे की पट्री पे रख दिया था हो तो उस ताइम में जाई में बारिष में गया तो मैंने बोला सेरू चल कैसा है तो उससे बात ही नहीं किया मतलब जैसे वह इग्नॉरar व्यूज節目 कर रहे हैं कि मुझे मेरी अच्छी तरह से कहरकी तरह से मतलब वह भी इतना समझ रहे हैं कि आप मुझे लिके आए वो तो है कि नमसकार नंश्कार नमस्कार नमसकार जी उंकल जी पहले आप अपना नाम माई यह पताई है कि बहुत्व मोड़े यह को आपने की जगह नहीं मिलती यहाँ और यह गोड़े को अर आपने इसको फ्रेसर ये धॉला है हं वा खी में बंगी में चलता है वो गई में चलता है अमारा सब परिवार है हारिडर है अपना प्रमुर को पारे उसका सा रहे ऐ है तो Withi, Umis bull düny है प्टाइ आपने बुद्ट सो लिए कुमो अभी कुछति व स्पत्रा नाम क्या किया इस की मॉमारा फाइड किẵ?" वालोतार मेले लिया है? यह उमेज भाई और यह प्रमुद भाई के सलाशन। प्रमुद भाई के सलाशन। यह वेशन हमारा दक्षिन गुजराट में शिंदी गोड़ो करेंड है पर आपने एक मरवारी गोड़ो चूज किया इसका क्या रिज़ रिज़ है? सिंधी और मरवार जोटे सिंधी नसल है नहीं उधा और आपका परिवार कितने समय से गोडों का पलन करता है यह तो अभी दो साल हुआ है यानि आप नहीं अपने बहुत देड़े बात में 20 साल बंद कर दिया था अभी दो साल से नहीं वापस लिया कोड़ा तो अमरा बच्चे को सौक जादा है ज्यांकर जी यानि आप गोड़े किने सालों से पाल्दा सुरू किया आप अपने बटाया कि आप दो साल से रख रहे ह मेरे पीता जी अभी 97 अभी है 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 उसको बहुत सौक है वह बुर जानकार है कोड़े का आपके उसके समय में गोड़ा रखता रहे बात में उमर हो गे उसका रोगों से निकाल दिया है और वैसे भी असी के दुशक में वलसार रेस बहुत होती थी ती हाँ हाँ हुँ वह इ यानि गोड़ की सोखेन है तो आपने गोड़े नहीं रिपाले मैंने नहीं नहीं पड़ा आप मेरे लड़के नहीं वह लिया है दोस्तों चली हम यंग्स्टर से भी बात करते हैं जी आज आज आपको कैसा लग रहा आपका गोड़ा गेलप की रेस में फर्स्ट आया नहीं ब जाते थे तो मैं भी सोचा कि आगी आप लोग करते हो तो मुझे मेरे जान में क्यों नहीं है कि मैं क्यों नहीं देख सकता गोड़ा तो मेरे दादा जी ने बोला कि चलो बेटा तुम भी ले मैं तुझे समझाता हूं सब यह क्या है कैसे होता है क्या ब्रीडिंग होती है कै कैसी कौनसी नसलका बज्यादा अच्छा रहता है वो सब समझाया फिर हमने थोड़ा सर्च किया नेट पे सर्च किया उसी साब से फिर इंट्रेस्ट आया तो फिर गोडा लिया जी और कहीं न कहीं हमारे ब्लड में भी थोड़ा घोड़ो अश्वापालक का खून दोड़ता ह है तो फिर उसी साब से अच्छा आपकी जो वाइफ है या फिर आपके जो सब लोग भी आपको इसमें सपोर्ट करते हैं हां बहुत सपोर्ट करते हैं अभी मैं तो बरोड़ा मूग हो गया हूँ पर यह फादर ने बताया कि आप हमने गोड़ा रेस में उता रहा है तो मैं लचलो मुझे जाना चाहिए तो मेरे वहाइफ की बली कि चलो हम और च्छूना साथ में जाते हैं छूटी नहीं थी फिर भी हो छूटी लेके हम आए इदर देख सकते हैं दोस्तों कहीं ग Qian определ बलडل या फिर करका होuber है या फिर बचपन खाली मोंबाइल और वीडियो गेम में ही मस्त है और यह एक ऐसा सोख है जो आपको इसके बारे में क्या कहेंगे आप गोड़े के यह गोड़ा एक ऐसा प्राणी है जो बहुत वफादार होता है हमारे इधर जब बाड़ आई थी तब गोड़ा हमारे कॉंटेक्स से थोड़ा खो गया था कि बहुत बाड़ आई थी तो हमने वह रेलवे की पट्री पे रख दिया था तो उस ताइम में बहुत बारिश में गया तो मैंने बोला सेरू चल कैसा है तो उससे बात ही नहीं किया मतलब जैसे वह इग्नॉर कर रहा है कि यह मुझे ऐसा क्यों किया वह मतलब वह वह भी जानवर बता रहा है कि मुझे मेरी अच्छी तरह से करो यह करो वह करो कि मुझे भी अच्छी तरह से पालो मतलब वह भी इतना समझ रहा है कि आप मुझे लेके आयो तो मुझे भी अच्छा प्रिट्मेंट दो मुझे अच्छा रखो ऐसा थैंक्यू थैंक्यू दोस्तों बने रहे हैं विलेज फोरोग्राभी के साथ जैहिन वन्ने मात्रम भाद मारा कीजिए